डिजिटल कक्षा के इस वीडियो में हम Facebook marketing ऑब्जेक्टिव्स के अंडर कंसिडरेशन में आने वाले टाइप मैसेजेस के बारे में जानेंगे। तो फ़िलहाल हमने अभी तक कंसिडरेशन में आने वाले अन्य जितने भी टाइप्स हैं, traffic, engagement, app installs, video views और लीड जनरेशन के बारे में ऑलरेडी जान लिया है, ठीक है। हमने इनकी एड्स भी रन की और उनका रिजल्ट भी देखा और फिर और फिर उसे एनालाइज भी किया। तो कंसिडरेशन टाइप में सिर्फ मैसेजेस वाला रह गया है और इसे हम इस वीडियो में कवर करेंगे। उसके बाद हम अवेयरनेस वाली सीरीज स्टार्ट करेंगे। तो फिलहाल आपको मैसेजेस के बटन पर क्लिक कर देना है। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं मैसेजेस किस केस में बेनिफिशियल हो सकते हैं। ये जो traffic, engagement, app install, video views और लीड जनरेशन वाला है, ये पुरानी चीज़ें हैं, यानी कि ये फेसबुक में पहले से थी, लेकिन जो मैसेजेस वाली चीज़ है ये अभी रिसेंटली 2017 सितंबर में आई है, ये अभी अभी रिसेंट ऐड किया गया है, ठीक है। तो मैसेजेस में आप क्या कर सकते हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आपके बिजनेस के रिलेटेड मैसेजेस मैसेंजर में भेजने के लिए लाइक प्रमोट कर सकते हैं अपनी ऐड को, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है get more people to send messages to your business in Messenger, यानी कि यदि आपका एक बिजनेस है, बेसिकली बिजनेस की बात कर रहे हैं, यदि आपका फेसबुक पर page है, आप उसके थ्रू मैसेजेस लाना चाहते हैं लोगों से कि लोग आपको कॉन्टैक्ट करें, मैसेज करें, ठीक है, तो उस केस में मैसेजेस वाला बेटर रहता है। अच्छा, मैसेजेस किस केस में बेनिफिशियल होंगे? अगर आपकी ऑलरेडी कोई ब्रांड है आपके पास, आप कोई प्रोडक्ट वगैरह सेल करते हैं, तो आप कस्टमर से रिस्पॉन्स चाहते हैं कि आपको हमारी कंपनी कैसी लगी, ऐसे केसेस में आप मैसेजेस वाला ऑप्शन ऑप्ट कर सकते हैं, ठीक है। और बहुत सारे केसेस बन सकते हैं, जस्ट आपको ये देखना है कि आपको अपना बिजनेस इंप्रूव करना है या फिर उसे आगे कैसे बढ़ाना है, ठीक है। तो उस केस में मैसेजेस, यूज़र के द्वारा भेजे गए मैसेजेस आपके लिए कैसे बेनिफिशियल हो सकते हैं, तो वो आप पर डिपेंड करता है टोटली। तो चलिए शुरू करते हैं। मैसेजेस के बटन पर क्लिक करेंगे तो अभी आप देख सकते हैं मैसेजेस का ऑप्शन आ गया है। तो यहाँ पर लिखा है get more people to have conversations with your business in Messenger to complete purchases, answer questions और ऑफर सपोर्ट, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आपके बिजनेस के लिए आपको मैसेजेस आएँ ताकि आप अपनी परचेजेस को कंप्लीट कर सकते, परचेजेस कंप्लीट हो सकें, आप उनके क्वेश्चंस के आंसर दे सकें या फिर उन्हें सपोर्ट वगैरह ऑफर कर सकें। तो ऐसे केस में कस्टमर के लॉयल्टी बनाए रखने के लिए आप मैसेजेस का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर न्यू लिखा हुआ है get more messages, now your business can drive results through conversations and personal connections in Messenger. Basically क्या है, अगर आप इस ऐड को विद कॉम्बिनेशन uh, जैसे लीड जनरेशन वाले फॉर्म में के साथ यूज़ करेंगे तो शायद आप और भी ज़्यादा रिजल्ट्स गेन कर पाएँ। जैसे आप अपने कस्टमर्स को मैसेज के थ्रू लीड जनरेट करवा लें, साथ के साथ लिंक डाल दें और कि यदि आपको हमारी सर्विस अच्छी लगी तो आप ये वाला लीड फॉर्म भर दीजिए, ठीक है ना। तो ऐसे आप मल्टीपल फेसबुक की एड्स को एज कॉम्बिनेशन में यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको जस्ट यहाँ पर कैंपेन दे देना है, तो मैं दे रहा हूँ डी जी कैम्प मैसेजेस, ठीक है। तो डी जी मैसेजेस मैंने कैंपेन का नेम दे दिया और उसके बाद आपको नीचे कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कर देना है। तो अभी हमें एड सेट को कॉन्फ़िगर करना होगा और उसके बाद ऐड। तो फिलहाल सबसे पहले आपको ऊपर एड सेट का नेम दे देना है। तो मैं डी जी मैसेजेस इस एड सेट का नेम दे रहा हूँ। अच्छा, अब आता है मैसेजेस सेक्शन। यहाँ पर लिखा है कि choose an ad type that will direct people to Messenger. अब आपको एड टाइप चूज करनी है यहाँ से कि आप कौन सी एड टाइप चूज करना चाहते हैं कि आप डायरेक्टली लोगों को मैसेंजर पर रीडायरेक्ट कर पाए। अब जैसे फेसबुक में कोई बंदा ऐप की न्यूज़ फीड स्क्रॉल कर रहा है तो उसके बीच में आपको ऐड दिख रही है, तो वो डायरेक्टली आपको मैसेजेस भेजने के लिए उस बंदे को उसकी मैसेंजर ऐप में ले जाए, ठीक है, या फिर उसका मैसेजेस कॉलम खोल दे। तो कैसे करना है, ठीक है, जहाँ पर क्लिक टू मैसेंजर आप कोई बटन डाल दे उसमें कि डायरेक्टली आपकी ऐड से वो क्लिक में चल जाए, या फिर आप उनको कोई कस्टमर्स को या फिर जो भी बंदे ऐड देख रहे हैं उन्हें कोई स्पॉन्सर्ड मैसेज भेजे, ठीक है ना, ताकि आप उनके साथ कन्वर्जेशंस शुरू कर सकें, ठीक है। तो ये दो ऑप्शंस है। तो बेसिकली मैं यहाँ पर स्पॉन्सर्ड मैसेज वाला चूज़ कर रहा हूँ, ठीक है, send messages to existing conversation. अब दोनों में एक फ़र्क है। अगर आप टोटली न्यू बंदे से बात करना चाहते हैं तो आप पहला ऑप्शन चुनिए click to Messenger, open Messenger conversations from ads, ठीक है ना, कन्वर्सेशंस को एड से ओपन कर देगा। स्पॉन्सर्ड मैसेज में क्या है कि अगर आपकी कोई एग्जिस्टिंग कन्वर्सेशंस है तो आप उसको कंटिन्यू कर सकते हैं, ठीक है। तो ये दो ऑप्शंस है। तो हम पहले वाला ऑप्शन चुनेंगे क्लिक टू मैसेंजर, आप दूसरा भी चुन सकते हैं अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। उसके बाद ऑडियंस सेट करनी है, तो हमारे पास बहुत सारी सेव्ड ऑडियंस है, आप देख सकते हैं, ठीक है। आ, हम हर बार जैसे न्यू सेट करते आए हैं ऑडियंस, ठीक है, लेकिन यदि आप अपनी एग्जिस्टिंग क्रिएटेड ऑडियंस से चुनना चाहते हैं तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। तो बेसिकली मैं न्यू ही क्रिएट करूँगा, न्यू ऑडियंस। तो मैं जो न्यू ऑडियंस है वो दिल्ली सिटी के लिए चूज़ करना चाहता हूँ, ठीक है, कि दिल्ली सिटी के लोगों को वो ऐड दिखाए। तो locations everyone in this location नहीं करेंगे, people who live in this location, ठीक है, रिसेंटली या फिर ट्रैवलिंग नहीं, people who live in this location, यानी कि केवल उन लोगों को ऐड दिखाए जो कि इस लोकेशन में रहते हैं। तो हम न्यू दिल्ली सेलेक्ट कर लेते हैं, यानी कि सिर्फ दिल्ली सिटी में जितने भी लोग हैं केवल उनको ये ऐड दिखाए, दिल्ली सिटी के सेंटर से 25 माइल्स, ठीक है। और चलिए उसके बाद बस सिटी एक ही सिलेक्ट करनी थी मैंने, और यहाँ पर हम एज ग्रुप सेलेक्ट कर देते हैं और ये ज़्यादा से ज़्यादा 50 ईयर तक के लोगों को ऐड दिखाए, 18 टू 15, जेंडर ऑल रखेंगे, ठीक है। और लैंग्वेजेस सेट कर देते हैं हिंदी, यानी कि केवल जो लोग हिंदी जानते हैं उनको मैं मैसेज भेजूंगा, ठीक है।
उसके बाद हमें ऑडियंस को सेव कर देना है ताकि हम फ्यूचर में भी यूज़ कर पाएँ। तो मैं अभी सेट कर देता हूँ न्यू दिल्ली 1850 हिंदी। तो कोई भी आप नेम दे सकते हैं ताकि आप आइडेंटिफाई कर पाएँ कि कौन सी ऑडियंस है। उसके बाद आपको सेव के बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद हमें प्लेसमेंट्स का ऑप्शन सेट करना होता है। जैसे कि मैंने आपको बताया था आगे भी कि एडिट प्लेसमेंट्स कर सकते हैं आप कस्टमाइज, लेकिन बेस्ट जो ऑप्टिमाइज रहता है रिजल्ट्स के लिए वो ऑटोमेटिक प्लेसमेंट्स ही होती हैं। तो ऑटोमेटिक प्लेसमेंट्स वो अपने आप फेसबुक डिसाइड करेगा कि कौन से नेटवर्क पर उसको कब एड्स दिखाने हैं, ठीक है, तो वो ऑटोमेटिक दिखा देगा। उसके बाद हमें बजट सेट करना होता है, तो डेली का बजट सेट कर देते हैं हंड्रेड रुपीज़। टू डेज़ के लिए हमने ऐड रन करनी है, तो set start and end date select कर लेंगे, ठीक है। तो ये सारा प्रोसेस बाकी वीडियोस की तरह ही है। चलिए कोई स्टार्ट डेट सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे मैं कल सुबह छः बजे से ऐड चलाना चाहूँगा तो मैं टाइमिंग सेट कर देता हूँ कल सुबह छः बजे से। सिर्फ दो दिन ऐड चलाना है, सत्ताईस से उनतीस तारीख, तो छः बजे सुबह तक ही ऐड चलाना है, ठीक है। तो इस प्रकार हमारी ऐड जो है वो दो दिन के लिए चलेगी और हम ज़्यादा से ज़्यादा दो सौ रुपये खर्च करेंगे। एस्टिमेटेड डेली रिजल्ट्स देख सकते हैं कि 330 से लेकर 1500 लोगों तक आपकी ऐड पहुंचने के आसार हैं, ठीक है। तो इस प्रकार हमने अपना एड सेट क्रिएट कर लिया है, ठीक है। क्लिक टू मैसेंजर का ऑप्शन रखा है, ऑडियंस वगैरह आप एक बार वेरीफाई कर लें ताकि कोई गलती ना रह जाए। उसके बाद आपको कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कर देना है। अब आपको ऐड क्रिएट करनी है, ठीक है। तो सबसे पहले हमें ऐड का नेम देना होगा। डिफ़ॉल्ट नेम को चेंज कर देते हैं डीजी मैसेजेस। तो मैंने ये ऐड का नेम दे दिया। वो आप चाहे तो कोई एग्जिस्टिंग पोस्ट को यूज़ कर सकते हैं। अब एग्जिस्टिंग पोस्ट क्या होता है, एग्जिस्टिंग पोस्ट में आपको सबसे पहले अपना कोई भी फेसबुक page चूज़ कर लेना है जिस पर आपने कभी पहले पोस्ट किया हो, कुछ मैनुअल जो नॉर्मल पोस्ट होता है वो किया हो, तो उसका पोस्ट आप सिलेक्ट कर सकते हैं यहाँ से और उसी को एज ए एड रन कर सकते हैं। बेसिकली जो बूस्ट पोस्ट वाला ऑप्शन होता है ना, वो यही होता है। जब आप कभी फेसबुक का page खोलते हैं वहाँ पर लिखा होता है ना boost post to get more likes वगैरह, तो वो यही ऑप्शन होता है। तो यहाँ पर आपको हम दोबारा क्रिएट करेंगे ना, ठीक है। क्रिएट ऐड के बटन पर क्लिक करना है और अपना page चूज़ कर लेना है। तो मैं यहाँ पर डिजिटल कक्षा का page चूज़ कर रहा हूँ। आप चाहें तो इंस्टाग्राम के लिए अलग से अपना अकाउंट, अगर आप इंस्टाग्राम पर एग्जिस्ट करता है आपका बिजनेस, तो आप वो भी सिलेक्ट कर सकते हैं। यदि इंस्टाग्राम पर आपका इस अकाउंट फेसबुक अकाउंट के साथ लिंक होगा अकाउंट, तो ये ऑटोमेटिकली भी फैच कर लेता है, ठीक है। जैसे ट्रैफिक वाली वीडियो में यूफोरबिया बॉक्स का इंस्टाग्राम page इसने ऑटोमेटिकली फैच कर लिया था। अच्छा, अब फॉर्मेट है, फॉर्मेट अलग अलग है।
जैसे कराउजल है, सिंगल इमेज है, सिंगल वीडियो है और स्लाइड शो है। तो हमने सिंगल इमेज और वीडियो वाले फॉर्मेट्स तो ऑलरेडी यूज़ किए हुए हैं। वीडियो वाला लास्ट वीडियो में यूज़ किया था और सिंगल इमेज वाला अलग अलग हम करते आए हैं अभी तक एड्स में यूज़। तो कराउजल क्या होता है और स्लाइड शो क्या होता है? कराउजल में आप एक ऐड क्रिएट कर सकते हैं जिसमें दो या दो से ज़्यादा स्क्रॉलेबल इमेजेस या फिर वीडियोज़ हो सकती हैं। और स्लाइड शो में क्या होता है कि आप एक लूपिंग वीडियो क्रिएट कर सकते हैं जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा दस इमेजेस हो सकती हैं, ठीक है। तो ये आप पर डिपेंड करता है। तो आज हम कैराउजल वाला ऑप्शन चूज़ करेंगे बिकॉज़ अभी तक जितने भी हमने फॉर्मेट्स किए हैं उनमें हम सिंगल इमेज या सिंगल वीडियो वाला यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इस बार मैंने सोचा कि थोड़ा डिफरेंट करते हैं, कराउजल वाला यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। तो हम कराउजल यूज़ करेंगे। कराउजल के ऑप्शंस कंप्लीटली डिफरेंट होते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है create an ad that encourages people to start a conversation with your business, यानी कि आपको एक ऐसा ऐड क्रिएट करना है जिससे कि लोगों में मतलब इच्छा जाहिर हो कि वो आपसे बात करें, मैसेजेस करें आपको, ठीक है ना। तो आपको एक ऐसा अट्रैक्टिव ऐड क्रिएट करना है जिससे कि वो अट्रैक्ट हो मैसेजेस भेजने में आपके, ठीक है। मैं लिख देता हूँ if you want to learn digital marketing in Hindi and want to, if you want to learn digital marketing in Hindi and want to earn money online and want to learn लिख देते हैं, then let us know, ठीक है। यानी कि if you want to learn digital marketing in Hindi, यदि आप डिजिटल मार्केटिंग को हिंदी में सीखना चाहते हैं और ऑनलाइन पैसे कमाना सीखना चाहते हैं तो हमें बताइए, ठीक है। तो यहाँ पर लिख देता हूँ मैसेज अस नाउ, ताकि एक तरह से अट्रैक्शन हो जाए कि आप हमें मैसेज कीजिए। तो यहाँ पर मैसेजेस नाउ लिखा आ रहा है, कनेक्ट इन मैसेंजर का ऑप्शन देते हैं, ठीक है। अब सी यहाँ पर आपको मैं रेकमेंड करूंगा कि आप ये ऑप्शन चेक्ड रहने दें, automatically show the best performing cards first. अच्छा, इसमें ना बेसिकली जैसे मैंने बताया ना, कराउजल्स में कार्ड्स होते हैं, दो या दो से ज़्यादा स्क्रॉलेबल इमेजेस या वीडियोस होती हैं, बेसिकली कार्ड्स में होती हैं। जैसे पहला कार्ड, दूसरा कार्ड, तीसरा कार्ड, आप चाहे तो और कार्ड्स भी ऐड कर सकते हैं, जैसे मैं अभी ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। तो इट डिपेंड्स कि आपको आ, कितना चाहिए। तो मैं फ़िलहाल के लिए सिर्फ तीन कार्ड्स ऐड करूँगा, ज़्यादा कार्ड नहीं ऐड करेंगे हम, सिर्फ तीन कार्ड्स ऐड करेंगे। आपको जिसको भी एडिट करना है, जिस कार्ड को, आपको उसको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे अभी वन किया है, फिर टू और थ्री, और हर कार्ड के इंडिविजुअल ऑप्शंस आएंगे और उसका प्रीव्यू भी साइड पर आएगा। तो सबसे पहले वाले कार्ड में हम कोई इमेज चूज़ कर लेते हैं, ठीक है। तो हर एक कार्ड में इंडिविजुअली ऑप्शन है कि आप इमेज लगाना चाहते हैं या फिर वीडियो या फिर कोई स्लाइड शो लगाना चाहते हैं। अच्छा सी, आप इमेज तो मान लीजिए एक सिंगल इमेज लगा सकते हैं। अच्छा, वीडियो और स्लाइड शो का ऑप्शन बहुत ही बढ़िया है। वीडियो अगर आप सिलेक्ट करेंगे तो आप कोई भी एक नॉर्मल वीडियो इसमें लगा सकते हैं जिसकी रिक्वायर्ड लेंथ ये है, मैक्सिमम 240 मिनट्स की कोई भी वीडियो हो सकती है।
स्लाइड शो में एक इंटरेस्टिंग कंसेप्ट ये है कि आप स्लाइड शो के अंदर फिर से ज़्यादा ज़्यादा इमेजेस लगा सकती हैं और ये इमेजेस 10 तक हो सकती हैं, ज़्यादा से ज़्यादा आप 10 इमेजेस लगा सकते हैं, ठीक है। इनकी टाइमलाइन यहाँ पर जैसे जैसे आप ड्रैग करते जाएंगे यहाँ यहाँ पर आती जाएंगे, ठीक है। तो ये भी आप लगा सकते हैं, ये डिपेंड करता है। तो मैं क्या करूँगा कि मैं सबसे पहले कोई भी एक इमेज लगा दूंगा, ठीक है, और सेकंड वाली में मैं एक वीडियो लगाऊंगा और जो थर्ड वाली होगी उसमें आपको एक स्लाइड शो क्रिएट करके दिखाऊंगा ताकि आपको हर एक चीज़ अच्छी तरह से क्लियर हो जाए, ठीक है। तो सबसे पहले वाले कार्ड में मैं इमेज ऐड करूंगा, तो सेलेक्ट इमेज के बटन पर क्लिक कीजिए और अपलोड इमेजेस के बटन पर क्लिक कीजिए और फिर आपको कोई भी इमेज चूज़ कर लेनी है जो भी आप लगाना चाहते हैं। तो मैं अभी इमेज चूज़ कर रहा हूँ। उसके बाद आप देख सकते हैं अपलोडिंग हो रहा है ये। तो जैसे ही आपकी इमेज अपलोड हो जाएगी ये यहाँ पर आ जाएगी, आपको जस्ट उसे सिलेक्ट करना है और फिर कंफर्म के बटन पर क्लिक कर देना है। तो साथ के साथ यहाँ पर आपकी इमेज आ जानी चाहिए। अच्छा, इसमें एक और बहुत बढ़िया फीचर ये है कि अगर आपकी इमेज अभी एडिटेड नहीं है तो आप यहाँ से इमेज को क्रॉप वगैरह भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपके कोई भी क्वेश्चंस है तो आप इनकी गाइडलाइंस देख सकते हैं, ऑफिशियल गाइडलाइंस, इसका लिंक यहाँ पर दिया होगा। हेडलाइन आप कोई भी कस्टम दे सकते हैं, तो connect in messenger default headline होती है, तो यही डिफ़ॉल्ट हेडलाइन मैं यहाँ पर रहने देता हूँ, ठीक है। आप चाहे तो डिस्क्रिप्शन डाल सकते हैं, ये कम्प्लीटली ऑप्शनल है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ ask questions about digital marketing in Hindi, ठीक है। तो मैं लिख देता हूँ यदि आप डिजिटल मार्केटिंग के रिलेटेड हिंदी में क्वेश्चंस पूछना चाहते हैं तो आप यहाँ पर पूछ सकते हैं, यहाँ पर नीचे डिस्क्रिप्शन लिखी आएगी। अच्छा, कॉल टू एक्शन में बटन आप कोई भी चूज़ कर सकते हैं, तो सेंड मैसेज का ऑप्शन ही बेटर रहता है यहाँ पर। तो जो सबसे पहला कार्ड है हमारा रेडी हो गया। चलिए सेकंड कार्ड बना लेते हैं। सेकंड कार्ड में मैं आपको एक वीडियो लगाकर दिखाऊंगा, तो आपको जस्ट वीडियो का ऑप्शन चूज़ कर लेना और फिर सेलेक्ट वीडियो के बटन पर क्लिक करना है, ठीक है। तो आ, कल मैंने ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड की थी, तो यही वीडियो मैं इसमें एम्बेड कर देता हूँ। अगर आप कोई न्यू वीडियो डालना चाहते हैं तो आप यहाँ से अपलोड वीडियोस के ऑप्शन से वो कर सकते हैं। किसी ऑलरेडी ऑनलाइन अवेलेबल है वीडियो तो उसके लिंक से यहाँ से डाल सकते हैं, या फिर आपके page में वीडियोस अपलोडेड है उसे आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। अपलोड का ऑप्शन यहाँ पर भी रहेगा, तो आपको जस्ट वीडियो को चूज़ कर लेना है यहाँ से और फिर सेलेक्ट के बटन पर क्लिक कर देना है। तो अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर वीडियो आ गया है, वीडियो 445 सेकंड का है। आपको नीचे कोई भी एक अट्रैक्टिव हेडलाइन देना होगा, तो मैं यहाँ पर हेडलाइन दे देता हूँ, learn e commerce marketing in Hindi. तो मैंने यहाँ पर ये भी हेडलाइन दे दिया कि आप ई कॉमर्स मार्केटिंग को इस वीडियो से हिंदी में देख सकते हैं। अच्छा, इस वीडियो का थंबनेल भी आप कस्टम सेट कर सकते हैं। तो जैसे ये वीडियो आएगी ना सेकंड कार्ड में, तो इसका आप थंबनेल भी कस्टम सेट कर सकते हैं, तो वो भी मैं जल्दी से कर देता हूँ। मैंने कल ऑलरेडी इसका एक थंबनेल अपलोड किया था, तो वो मैंने अपनी लाइब्रेरी से सिलेक्ट कर लिया। तो वीडियो का थंबनेल डिफ़ॉल्ट थंबनेल नहीं आएगा, ये वाला जो हमने कस्टम सेट किया वो आएगा, ठीक है।
तो जो सेकंड है वो कुछ इस प्रकार से आएगा, ठीक है। आप देख सकते हैं साइड पर जब आप फ़ोन में स्क्रॉल करेंगे तो इस प्रकार से वो स्क्रॉलेबल कार्ड आएगा, ठीक है। चलिए अब हम थर्ड कार्ड भी सेट कर देते हैं। थर्ड कार्ड में आप कोई वीडियो या स्लाइड शो लगा सकते हैं। तो थर्ड कार्ड में मैं आपको स्लाइड शो क्रिएट करके दिखाऊंगा। तो क्रिएट वहाँ पर क्लिक करेंगे। आप एक इमेज की ड्यूरेशन सेट कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा एक इमेज की ड्यूरेशन पाँच सेकंड तक सेट कर सकते हैं। यदि हर एक इमेज पाँच सेकंड की होगी तो जो आपका स्लाइड शो है पचास सेकंड का हो जाएगा, ठीक है। तो डिफ़ॉल्ट एक सेकंड होती है, मैं आपको वही रेकमेंड करूँगा। और ट्रांजिशन लगा सकते हैं जैसे नन और फेड। इसके अलावा म्यूज़िक का भी ऑप्शन है कि यहाँ पर बढ़िया दिया गया है, तो वो म्यूज़िक हम इस वीडियो में एम्बेड नहीं करेंगे। तो जल्दी से आप स्लाइड शो में कोई भी वीडियो या फिर फ़ोटोज़ डाल सकते हैं। तो मैं फ़ोटोज़ डाल दूंगा जल्दी से, हम ज़्यादा इमेजेस नहीं ऐड करेंगे, मैं सिर्फ दो चार इमेजेस ऐड करूँगा। तो जल्दी से वो इमेजेस सेलेक्ट कर लेते हैं जो जो मुझे ऐड करनी है। अच्छा, इमेजेस एक एक करके सेलेक्ट होंगी, तो एक एक करके इमेजेस को अपलोड कर लेते हैं। तो हमारी एक इमेज अपलोड हो गई है, चलिए दूसरी इमेज भी अपलोड कर देते हैं। तो हमारी दूसरी इमेज अपलोड हो गई है और तीसरी और आखिरी इमेज भी अपलोड कर देते हैं। मैं इस स्लाइड शो में केवल तीन इमेजेस लगाना चाहता हूँ, आप दस तक लगा सकते हैं। इवन आप वीडियोस भी स्लाइड शो में इंक्लूड कर सकते हैं। लेकिन एक बात का ध्यान रखिए कि आपकी ऐड अट्रैक्टिव होनी चाहिए, बोरिंग नहीं होनी चाहिए, ठीक है, ताकि आपकी ऐड को देखकर लोग आपको मैसेज करें, ठीक है। ये ना हो कि आपकी ऐड बनाना, उस पर मेहनत करना ज़ाया जाए। तो अभी आप देख सकते हैं हमारी तीनों इमेजेस अपलोड हो चुकी हैं। आप चाहें तो कोई अकाउंट इमेजेस में से भी चूज़ कर सकते हैं जो आपने ऑलरेडी अपलोड की हुई हैं, आप उनमें से चूज़ कर सकते हैं। तो उनमें से मैं अभी फ़िलहाल एक चूज़ कर रहा हूँ, तो ये भी नीचे आ गई है। और आप अपनी page इमेजेस में से भी चूज़ कर सकते हैं, यानी कि जो page आपने इस स्पेसिफिक चीज़ के साथ लिंक किया है, एड सेट के साथ लिंक किया है, आप उनमें से भी इमेजेस चूज़ कर सकते हैं, या फिर स्टॉक इमेजेस तो आप हमेशा सर्च कर ही सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल मैंने चार इमेजेस इंक्लूड किए हैं। उसके बाद आपको इसको सिलेक्ट करना है। अगर आप कोई इमेज नहीं चाहते ऐड करना तो उसके ऊपर क्रॉस का बटन है, आप रिमूव भी कर सकते हैं। तो उसके बाद मैं सिंपली कंफर्म के बटन पर क्लिक करूँगा। तो अभी आप देखेंगे कि यहाँ पर हमारी इमेजेस ऐड अप हो जाएंगी, ठीक है। अभी वन टू थ्री फोर ये ऐड हो गई हैं। आप इमेज ड्यूरेशन चेंज कर सकते हैं और ट्रांजिशन इफेक्ट्स लगा सकते हैं। जैसे मैं अभी फेड लगा रहा हूँ तो हर एक इमेज फेड फेड होकर आएगी। तो अभी आप देख सकते हैं ये हर एक इमेज फेड होकर आ रही है। ड्यूरेशन थोड़ी ज़्यादा रख देते हैं क्योंकि इमेजेस काफ़ी फास्ट जा रही थी, ठीक है। हमेशा आप प्ले करके देख सकते हैं यहाँ से कि आपका स्लाइड शो कैसा बना। तो अभी स्पीड कुछ ठीक है, ठीक है। तो आप फेड चाहें रख सकते हैं, अगर नहीं भी रखना चाहते तो उसे हटा भी सकते हैं। तो अभी मैंने नन किया तो आप देख सकते हैं इमेजेस कैसे आएंगे, ठीक है। तो फिर एक बढ़िया ऑप्शन रहता है। इसी प्रकार आप म्यूज़िक भी ऐड कर सकते हैं। जब आपको लगे कि आपका स्लाइड शो बढ़िया है, उसके बाद क्रिएट स्लाइड शो के बटन पर क्लिक कीजिए। तो यहाँ पर लिखा है this can take between thirty seconds and two minutes, तो तीस सेकंड से दो मिनट का समय लेगा सेटअप करने के, ठीक है।
तो ये बेसिकली आपके स्लाइड शो को एज ए वीडियो कंपाइल करके आपको आउटपुट दे देगा। तो अभी इसने हमारी चार इमेजेस के स्लाइड शो को एक एट सेकंड्स की एक वीडियो के रूप में कंपाइल कर दिया है। तो हमारा थर्ड कार्ड भी रेडी हो गया। फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, तीन कार्ड है हमारे पास और ये रेडी हो चुके हैं। अच्छा, आपको नीचे आना है, आप इस वीडियो को कोई थंबनेल दे सकते हैं, लेकिन जो डिफ़ॉल्ट थंबनेल है वही बढ़िया है इसके लिए। आप इसकी कोई हेडिंग दे सकते हैं, लर्न, तो मैं भी दे रहा हूँ learn digital marketing from experts, ठीक है, इन हिंदी। तो ये मैंने कोई टाइटल लाइन यहाँ पर भी दे दी। इसी प्रकार आप डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं, अगेन ऑप्शनल है, ठीक है। तो स्लाइड शो में मेरे हिसाब से कोई डिस्क्रिप्शन हमें नहीं चाहिए फिलहाल के लिए, आप अपने हिसाब से करिए, ठीक है। सेंड मैसेज आएगा हर बार नीचे, सेंड मैसेज ही हमने शो करना है, बस आप कॉल टू एक्शन में सेंड मैसेज का बटन रखिए, ठीक है। अच्छा, एक और बात आप यहाँ पर इंटरेस्टिंग चीज़ ये कर सकते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, messenger setup. Create the first few messages people see in messages after they click on your ad. यहाँ पर आप पहले कुछ मैसेजेस जनरेट कर सकते हैं जो कि लोग देखें जब वे आपकी ऐड पर क्लिक करते हैं। अब मान लीजिए अगर कोई बंदा आपकी ऐड पर क्लिक करके आता है और वो बेसिकली आपकी चैट खुल जाएगी, ठीक है। अगर उसमें कोई भी मैसेज नहीं होगा तो वो बंदा क्या करेगा, ठीक है, उसको समझ ही नहीं लगेगा क्या करना है। तो ये ऑप्शन सेट करना ऑलवेज बेटर रहता है कि आप थोड़ा सा मैसेजेस सेट कर दें जो कि पहले ऐप में डिस्प्ले हों, ठीक है ना, जब भी बंदा खोले उसको डिस्प्ले हों। तो आप जब क्लिक करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर ये आपको सेट करना होगा। इसके भी दो स्टैंडर्ड्स हैं, स्टैंडर्ड सेट है और जेसन सेट है। जो सबसे पहला है आपको कोई वेलकम मैसेज बेसिकली सेट करना, ठीक है। Show people a greeting before they start a conversation with you in Messenger, ठीक है। जब भी अब वे आपसे बात शुरू करें तो ऐसे आए जैसे hi Gurmeet, please let us know how we can help you, ठीक है। तो ऐसा मैसेज उनको लिखा है, तो यहाँ पर जब वे क्लिक करेंगे वे आपको मैसेज भेज सकते हैं, ठीक है। Hi Gurmeet, person first name यहाँ पर लिखा आ रहा है, ठीक है। ये ऑटोमेटिकली एक टैग होता है जो लग कर आता है। यहाँ पर जैसे मेरे गुरमीत लिखा आ रहा है, जो भी बंदे का नाम होगा, जिसको भी जो भी ऐड पर क्लिक करेगा उसका नाम ऑटोमेटिकली आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ प्लीज़ लेट अस नो, ठीक है, if you are interested in learning digital marketing in Hindi. तो फिलहाल आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर लाइन लिख दिया है हाई गुरमीत, हाई, यहाँ पर जो भी पर्सन का फर्स्ट नेम होगा वो आएगा। Please let us know if you are interested in learning digital marketing in Hindi, ठीक है। हमें बताइए यदि आप डिजिटल मार्केटिंग हिंदी में सीखने में इंटरेस्टेड हैं, ठीक है। तो मैंने ये एक मैसेजेस टाइप ऐड क्रिएट कर दिया। इसी प्रकार आप टेक्स्ट एंड इमेज और टेक्स्ट एंड वीडियो भी क्रिएट कर सकते हैं, यानी कि लोग जब भी मैसेंजर खोले तो उन्हें इमेज भी आए या फिर वीडियो आए, ठीक है। तो क्विक रिप्लाई में आप कुछ भी लिख सकते हैं जो यहाँ पर नीचे डिस्प्ले हो, I would like to learn more, ठीक है। तो ये बाय डिफॉल्ट वाला ही रहने देते हैं। आप कुछ भी बटन भी लगा सकते हैं, जैसे आप शॉप नाउ या फिर गो टू our website, ऐसा कुछ बटन लगा दें। आप एक से ज़्यादा क्विक रिप्लाई ऑप्शंस भी सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ऑलरेडी सेटेड है बाय डिफॉल्ट, वही रहने देते हैं।
इसी प्रकार आप जेसन फॉर्मेट में भी अपलोड कर सकते हैं। तो स्टैंडर्ड फॉर्मेट ही बढ़िया रहता है ज़्यादातर लोगों के लिए, तो मैंने ये एक्सप्लेन कर दिया। उसके बाद आपको यहाँ पर डन कर देना है। अगर आप इसे मैसेंजर ऐप में देखना चाहते हैं तो यहाँ यहाँ पर प्रीव्यू कर सकते हैं। Preview basically by default right पर आ ही रहा है, तो ये बढ़िया है। आपको जस्ट डन के बटन पर क्लिक करना है। तो अभी हमने ऐड को प्रॉपरली सेट कर दिया है, कराउजल फॉर्मेट सेट किया था, उसमें मैंने आपको कार्ड्स वगैरह सारा एक्सप्लेन कर दिया है, ठीक है। आप अलग अलग फीचर फ़ोन में, मोबाइल न्यूज़ फीड में, डेस्कटॉप न्यूज़ फीड में जैसे भी चाहें देख सकते हैं। ये आपको पहले से एक्सप्लेन किया हुआ है बाकी वीडियोस में, ठीक है। अभी आपको एक बार कंफर्म कर लेना है जो भी आपने इन्फॉर्मेशन डाली है वो सही है या गलत है, ठीक है। अगर गलत है तो उसे करेक्ट कर दीजिए। जब ये सारा काम हो जाए आपको कंफर्म के बटन पर क्लिक कर देना है। तो ये कंफर्म करने में कुछ सेकंड्स का समय लेगा। तो अभी आप देख सकते हैं कि हमारी जो कंफर्मेशन स्टेटस है वो हमने सेंड कर दिया है और जो यहाँ पर स्टेटस आ रहा है वो रिव्यूड का स्टेटस आ रहा है, यानी कि बीइंग रिव्यूड का स्टेटस। तो अभी हमारी जो एड्स हैं वो फेसबुक वाले रिव्यू करेंगे और जैसे ही अप्रूवल मिलेगा, हमने जो भी टाइम सेट किया एड सेट में ऐड का, उस हिसाब से हमारी ऐड शुरू हो जाएगी, ठीक है। अब हमने सेट किया था दो दिनों के लिए ऐड, दो सौ रुपया लगेगा, तो हम पहले से ही दो सौ रुपया अपने अकाउंट में ऐड करके रखेंगे, ठीक है, ताकि आ, हमारी ऐड प्रॉपरली रन कर पाए, ठीक है। अगर बैलेंस नहीं होगा तो आपकी ऐड रन नहीं करेगी, तो जल्दी से आपको बैलेंस भी ऐड कर देना है। तो बैलेंस ऐड करना मैंने जैसे बाकी वीडियोस में भी आपको सिखाया है। एड मैनेजर में जाकर आपको बिलिंग पर जाना है, यहाँ पर ऊपर मेन्यू में एड मैनेजर में जाकर बिलिंग पर जाना है। फिर आपको बिलिंग वाले page में आपको पेमेंट सेटिंग्स के बटन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपका जितना भी एग्जिस्टिंग बैलेंस होगा वो आ जाएगा। तो अभी मेरा existing balance one sixty one rupees and fifty seven पैसे है। तो ये मैंने एक कल ऐड रन की थी, उसमें दो सौ रुपया लगना था, तो मैंने दो सौ रुपया अपने अकाउंट में ऐड किया था। तो मुझे मालूम है कि ये बैलेंस उस ऐड को रन करने में लग जाएगा पूरा का पूरा, क्योंकि उस ऐड को दो सौ रुपया रन करने के लिए चाहिए था और फिलहाल उस ऐड ने thirty nine rupees something spend कर दिए हैं। तो एक और ऐड मैंने रन की है जो अभी रिव्यू प्रोसेस में है, ठीक है, जो भी हमने मैसेजेस कंसिडरेशन वाली ऐड रन की है, तो उसमें भी दो सौ रुपया लगेगा। तो मैं उस हिसाब से ऐड मनी के ऑप्शन पर क्लिक करके दो सौ रुपया और ऐड कर देता हूँ, ठीक है। तो आपको यहाँ पर पैसे ऐड कर देने हैं। तो यहाँ पर आपको सिंपली ऐड मनी के बटन पर क्लिक करना है और आप यहाँ से किसी भी पेमेंट ऑप्शन से पे कर सकते हैं। तो मैं हमेशा पेटीएम वॉलेट रेफर करता हूँ, ज़्यादा प्रेफर करता हूँ। तो मैंने पेटीएम वॉलेट सेलेक्ट कर लिया और मैं कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करूँगा। तो जल्दी से ये पेटीएम का प्रोसेस मैं कंप्लीट कर लेता हूँ। दो सौ रुपया मुझे और ऐड करना है, दो सौ रुपया लिख दिया और रिव्यू पेमेंट के बटन पर क्लिक कर दिया। तो रिव्यू पेमेंट के बटन पर क्लिक करने के बाद आपके पास फाइनल बैलेंस आ जाएगा। बैलेंस एक बार चेक कर लें, उसके बाद मेक पेमेंट के बटन पर क्लिक करें और जल्दी से पेमेंट कर दें। तो हमने अकाउंट में दो सौ रुपया और पेमेंट ऐड कर दी थी ताकि ये डीजी मैसेजेस वाली ऐड सक्सेसफुली रन हो सके।
और अभी आप देख सकते हैं कि हमारी ये वाली ऐड को अप्रूवल भी मिल चुका है। पहले इसका स्टेटस इन रिव्यू था, अब ये स्केड्यूल्ड आ गया, यानी कि अप्रूवल मिल चुका है और ये ऐड कल सुबह सत्ताईस अप्रैल है तो कल सुबह छः बजे ये ऐड अपने आप रन कर जाएगी और इसका रिजल्ट भी आ जाएगा। जैसे अलग अलग में अलग अलग फैक्टर्स थे, page लाइक्स थे, इसमें लिंक क्लिक्स थे, इसमें मैसेजिंग रिप्लाई वाला फैक्टर आएगा, ठीक है ना। तो उस हिसाब से हमें कॉस्ट पर रिजल्ट चार्ज होगा, ठीक है। तो ये उनतीस अप्रैल को छः बजे सुबह एंड होगा ये कैंपेन और इसका जो भी रिजल्ट होगा मैं इस वीडियो में एडअप कर दूंगा और आपको रिजल्ट शो करूंगा। तो तब तक के लिए मैं वीडियो पॉज कर देता हूँ। तो हमने जो मैसेजेस कंसिडरेशन वाला एड कैंपेन रन किया था उसका रिजल्ट आ चुका है। उस कैंपेन का नाम हमने डीजी मैसेजेस रखा था, ठीक है। और आप देख सकते हैं इसका स्टेटस रिसेंटली कंप्लीटेड है और जो इस पोस्ट की रीच है वो 2349 लोगों तक गई है और जो इसके इंप्रेशंस हैं वो 2700 के आसपास है, ठीक है। हमने ये भी दो दिन के लिए रन किया था, अप्रॉक्सीमेटली दो सौ रुपया बजट इस पर स्पेंड किया था, सौ सौ रुपये का डेली बजट रखा था। लेकिन आप देख सकते हैं इसका रिजल्ट कुछ खास नहीं आया, हमें सिर्फ एक मैसेजिंग रिप्लाई मिला, यानी कि किसी सिर्फ एक बंदे का रिप्लाई आया। अगर ऐड 2400 लोगों को दिखी है तो उसमें से सिर्फ एक बंदे ने मैसेज का रिप्लाई किया, ठीक है। अब सी मैसेजेस कंसिडरेशन अभी नया है, ठीक है, मैंने आपको पहले भी बताया था वीडियो में, और इसका रिजल्ट भी कुछ खास नहीं आया, ठीक है। अब इसी कारण से इसकी पॉपुलैरिटी काफ़ी कम है, जैसे कि कन्वर्जन्स और ट्रैफिक क्लिक्स या फिर ऐप इंस्टॉल्स वाले कैंपेन की पॉपुलैरिटी काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन डी जो मैसेजेस कंसिडरेशन वाला है इसकी पॉपुलैरिटी भी इसी कारण से काफ़ी कम है, क्योंकि मैसेज बहुत कम लोग करते हैं, ठीक है, और बाकी ऑडियंस वगैरह सारे फैक्टर्स भी मैटर करते हैं, ठीक है। लेकिन यदि आपको ज़रूरत है, अगर आप हाई बजट स्पेंड कर सकते हैं तो आपको काफ़ी अच्छे मैसेजिंग रिप्लाईज मिल सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार हमारा ये मैसेजेस वाला कैंपेन भी कंप्लीट हो गया। तो चलिए अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।